नमस्ते किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले, कंपैरेटिवली बात करने वाले हैं दो वैरायटियों के बारे में, Sarpan Dolichos No. 3 और Sarpan Dolichos No. 4 गावरान। ये जो दो वैरायटियाँ है तो ये दो वैरायटियों के बारे में आज हम कंपैरेटिवली बात करेंगे। जैसे कि फल की लंबाई कैसी होती है, पौधों की ऊंचाई कितनी होती है, पहली तोड़ाई कब होती है, कौन से मौसम में इन दो वैरायटियों को लगाना चाहिए, बीज कितना लगता है प्रति एकड़ के लिए, उसी के साथ साथ फसल का अवधि कितना होता है, यानी कि कितने दिनों तक ये हम इसकी फसल ले सकते हैं, बाद में पंक्ति से पंक्ति या फिर पौधे से पौधे दूरी कितनी रखनी चाहिए बुआई करते समय, ये सब जानने के लिए आज का वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है। मैं हूँ प्रमोद निकम और आप देख रहे हैं Apni Kheti Apni Pragati YouTube channel. अगर आपने अभी तक अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साइड में जो बेल आइकन होता है उसको दबा दीजिएगा, तभी आपको नई नई वीडियो की जानकारी मिलती रहेगी, क्योंकि अक्सर हम लोग नई नई विषयों के ऊपर आपको जानकारी देने की कोशिश करते रहते हैं। तो जान लेते हैं पूरे विस्तृत में, कंपेरेटिवली बात करते हैं ये दो वैरायटियों के बारे में। किसान भाइयों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि फल की लंबाई कितनी होती है इन दो वैरायटियों में। तो Sarpan Dolichos No. 3 ये जो वैरायटी है इसके फल की लंबाई जो है वो 10 से 15 सेंटीमीटर इसकी लंबाई बढ़ सकती है। और Sarpan Dolichos No. 4 ये जो गावरान वैरायटी है इसके फल की जो लंबाई है वो 12 से 15 सेंटीमीटर तक हो सकती है। अभी आप लोग जो वीडियो में देख रहे हैं ये Sarpan Dolichos No. 3 ये जो वैरायटी है इसके फल देख रहे हैं, बहुत ही बेहतरीन फल है, गहरे हरे कलर के फल फल है। और आप देखे देख रहे होंगे कि इनकी लंबाई कैसी होती है और इनके ऊपर की जो परख है वो बहुत ही बेहतरीन आ जाती है। इसी की तरह डोलिचोस नं 4 ये जो गावरान वैरायटी है इसके भी फल होते हैं वो भी बहुत ही बेहतरीन होते हैं। अब हम पौधों की ऊंचाई के बारे में बात करते हैं। Sarpan Dolichos No. 3 और Sarpan Dolichos No. 4 ये जो गावरान वैरायटी है ये दोनों के दोनों वैरायटियाँ झाड़ीदार है और इनके पौधों की जो ऊंचाई जो है ऊंचाई जो है वो 60 से लेकर 70 सेंटीमीटर तक बढ़ सकती है और इनको किसी भी सपोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मचान बनाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये जो है बहुत ही बेहतरीन किसान के फ़ायदेमंद बात है ये। अब हम बात करते हैं पहली तुड़ाई के बारे में। तो Sarpan Dolichos No. 3 ये जो वैरायटी है इसकी तुड़ाई जो है वो 45 से 55 दिन में हो जाती है। और Sarpan Dolichos No. 4 ये जो गावरान वैरायटी है इसकी पहली जो तुड़ाई है वो 60 से 70 दिन में हो जाती है। अगर कंपेरेटिवली बात करेंगे तो Sarpan Dolichos No. 3 ये जो वैरायटी है इसकी तुड़ाई सबसे पहले हो जाती है, किसान को हार्वेस्टिंग सबसे पहले मिलता है इस वैरायटी का। अब हम बात करते हैं कौन से मौसम में इसको लगाना चाहिए, चाहे सर्दी का मौसम हो, ठंड का मौसम हो या फिर बारिश का मौसम हो, किसी भी मौसम में हम इन दोनों वैरायटी को लगा सकते हैं, इनकी बुआई कर सकते हैं, क्योंकि इनके ऊपर कोई असर नहीं होता है वातावरण का। खाली 35 डिग्री से ऊपर अगर गर्मियों के दिनों में टेम्परेचर बढ़ जाता है तो खाली थोड़ा सा फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या हो सकती है।
तो यही एक समस्या है फ्लावर ड्रॉपिंग की गर्मियों के दिनों में। बाद में हम जान लेते हैं कि प्रति एकड़ कितने बीज लगते हैं इसको, जब हम बुआई करते हैं तो कितने बीज हमें प्रति एकड़ लगते हैं इसके बारे में जान लेते हैं। तो तीन से चार किलो तक हमें <clears throat> बीज लग सकते हैं प्रति एकड़ जब हम इसकी बुआई करते हैं। तो बाद में हम जान लेते हैं फसल की अवधि के बारे में। तो Sarpan Dolichos No. 3 ये जो फसल है इसका अवधि जो है 120 दिन से लेकर 155 दिन तक ये निकल कर आती है, फसल ख़त्म हो जाती है। लेकिन Sarpan Dolichos No. 4 ये जो गावरान वैरायटी है तो इसकी जो फसल अवधि जो है वो भी 120 से लेकर 150 दिन होती है। लेकिन अगर सही तरह से हम इसकी देखभाल करेंगे तो बिल्कुल ही छः से सात महीने तक हम इसकी तुड़ाई कर सकते हैं, उत्पादन ले सकते हैं और सही तरह से मुनाफा भी कमा सकते हैं। अब हम जान लेते हैं पंक्ति से पंक्ति की दूरी या और पौधे से पौधे दूरी कितनी रखनी चाहिए जब हम बुआई करते हैं तब। तो किसान भाइयों, पंक्ति से पंक्ति से जो दूरी रहती है वो साठ से पचहत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए, यानी कि दो से ढाई फीट होनी चाहिए। Sarpan Dolichos No. 3 हो या फिर Sarpan Dolichos No. 4, ये दोनों वैरायटियों में अंतर सेम है। और पौधे से पौधे से पौधे की जो दूरी है वो 20 सेंटीमीटर से लेकर 30 सेंटीमीटर तक होनी चाहिए। ऐसी इसकी बुआई होनी चाहिए तो ही बहुत बेहतरीन हमें इसका उत्पाद मिलता है। लेकिन किसान भाइयों, अगर आप बेड बनाकर अगर इसकी बुआई करना चाहते हैं, अभी आप जो लोग प्लॉट देख रहे हैं ये बिल्कुल ही साढ़े चार फीट का बेड बनाया है और उसके ऊपर सही तरह से मल्चिंग बिछाकर इसकी बुआई की गई है। तो इसमें थोड़े से उत्पादन तो बढ़ जाता है, पौधों के बीज जो है वो भी कम लगता है और उत्पादन बहुत बेहतरीन मिलता है। अभी आप देख रहे हैं किस तरह से इसको फलियाँ लगी है। हालांकि टेम्परेचर थोड़ा सा ज़्यादा है, इस वजह से फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या इसमें ज़्यादा है, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत ही बेहतरीन फल पकड़ा है। अभी आप लोग जो देख रहे हैं ये फलियाँ जो है वो Sarpan Dolichos No. 4, ये जो गावरान वैरायटी है इसकी फलियाँ आप देख रहे हैं। इससे पहले मैंने आपको Sarpan Dolichos No. 3 की फलियाँ दिखाई थी और आप आप देख रहे हैं Sarpan Dolichos No. 4 ये जो वैरायटी है इसके फलियाँ, तो बहुत ही बढ़िया फलियाँ है, शाइनिंग उनके ऊपर बहुत बेहतरीन है। तो ये देखिए किस तरह से फलियाँ लगती है इन वैरायटियों में। किसान भाइयों, और एक महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको देना चाहता हूँ। ब्लॉगर के माध्यम से हम लोगों ने W W W dot technical farmers dot com ये एक वेबसाइट बनाई है। इसके माध्यम से हम लोग ये ब्लॉग बनाते हैं और इस ब्लॉग के माध्यम से आपको नई नई विषयों के ऊपर नई नई जानकारी देने की कोशिश करते हैं। हाल ही में हम लोगों ने एक ब्लॉग बनाए उसमें हम लोगों ने आप जब पेस्टिसाइड खरीदते हैं या फिर कोई भी फफूंदी नाशक खरीदते हैं या फिर हर्बिसाइड खरीदते हैं तो उसके पीछे एक लीफलेट लगाया रहता है। उस लीफलेट में आपको पूरी तरह से जानकारी दी जाती है कि हम लोग ये कौन से फसल में इस्तेमाल कर सकते हैं, कितने दिनों तक हम इसका इस्तेमाल, इसका रिज़ल्ट पा सकते हैं, कौन से रोगों पर हम कंट्रोल पाने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कौन से कौन से क्रियाशील तत्व है, ये सब जानकारी के लिए हमें एक लीफलेट दिया रहता है। बाद में इसी के साथ साथ बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी जाती है, जैसे कि अंतिम छिड़काव करने के बाद फसल की कटाई कब करनी चाहिए या फिर अगर विष बाधा हो जाती है तो ये कैसे कंट्रोल करना चाहिए। ये सब जानकारी आप गूगल क्रोम के माध्यम से अगर W W W dot technical farmers dot com अगर ये वेबसाइट खोलेंगे तो आपको ये सब कुछ जानकारी मिलेगी। जब आप कोई पेस्टिसाइड इस्तेमाल करते हैं और कुछ पेस्टिसाइड बचा हुआ रहता है तो अगर आपको फिर से वो इस्तेमाल करना होता है तो आपको उसमें पता नहीं चलता कि ये कौन से फसल के ऊपर हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और कौन कितनी मात्रा में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी भी जानकारी आपको अगर सिर्फ उसमें जो लिखा हुआ अगर कंटेंट आप देखेंगे और वो ढूंढेंगे इस वेबसाइट के माध्यम से तो आपको उसकी जानकारी मिल मिल जाएगी। कितनी मात्रा में इस्तेमाल कर सकते हैं, कौन से फसल में इस्तेमाल कर सकते हैं, कौन से रोगों को कंट्रोल करने के लिए हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, अंतिम कटाई, अंतिम छिड़काव के बाद कटाई कब करनी चाहिए, पूरी की पूरी जानकारी आपको इसके माध्यम से मिल जाएगी। और आपका जो पुराना बचा हुआ जो पेस्टिसाइड है उसका भी खर्चा आप नए खरीदने से बच जाएंगे। तो इस तरह से आपको बहुत ही वैल्यूएबल जानकारी इस ब्लॉग के माध्यम से मिल जाएगी। धन्यवाद किसान भाइयों, वीडियो पूरा देखने के लिए फिर से एक बार और ज़रूर एक बार देखिए W W W dot technical farmers dot com ये ब्लॉगर वाली वेबसाइट। किसान भाइयों, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। अगर कोई दिक्कत है मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा और अगर आपने अभी तक अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साइड में जो बेल आइकन आता है उसको दबा दीजिएगा, तभी आपको नई नई वीडियो की जानकारी मिलती रहेंगी। तो धन्यवाद किसान भाइयों, फिर से एक बार आपको पूरा वीडियो देखने के लिए।